नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल विद्या ज्ञानार्जन में। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पढ़ रहे हैं और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के हमने चार पार्ट पढ़ लिए हैं। आज हमारा पांचवा पार्ट है और इसके बाद में एक पार्ट और आएगा, सिक्स पार्ट, और उसके बाद में हमारा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन कंप्लीट हो जाएगा। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में कल हमने पढ़ा था दोस्तों, व्यक्तिगत सत्याग्रह पढ़ा था कि व्यक्तिगत सत्याग्रह क्यों लाया गया था, क्रिप्स मिशन वगैरह और वो सब, सॉरी अगस्त प्रस्ताव को अस्वीकार करके उसका नैतिक विरोध करने के लिए व्यक्तिगत सत्याग्रह लाया गया था। ठीक है, व्यक्तिगत सत्याग्रह के बाद में क्रिप्स प्रस्ताव आया था। क्रिप्स प्रस्ताव को पूरी तरह से नकार दिया था मुस्लिम लीग ने भी और कांग्रेस ने भी। उसके बाद में हमने शुरू किया था भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन शुरू क्यों हुआ था? क्योंकि जापानी आक्रमण का डर हम पे बढ़ रहा था और इसके अलावा महंगाई ने हमारी हालत ख़राब कर दी थी और इसके अलावा क्रिप्स क्रिप्स प्रस्ताव जो अंग्रेज़ों ने लाए थे उनसे हमें पता चल गया था कि भाई ये लोग हमें सुधार नहीं करने वाले, हमें आज़ादी नहीं देने वाले। तो गांधी जी ने कहा कि एक लास्ट आंदोलन हम लोग करते हैं जिससे क्या होता है कि या तो स्वतंत्रता लेंगे या फिर इस स्वतंत्रता पाने के प्रयास में हम मर जाएंगे, है ना, ऐसा उन्होंने गांधी जी ने कहा था। तो करो या मरो का नारा गांधी जी ने दिया था और 1942 के वर्धा सम्मेलन में इस प्रस्ताव, इस आंदोलन का प्रस्ताव पास हुआ था। क्योंकि ये 9 अगस्त को शुरू हुआ था इसलिए इसे अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें दोस्तों क्या-क्या किया गया था ये हमने पढ़ा कि देखो भारत छोड़ो आंदोलन जैसे ही शुरू हुआ ना 9 अगस्त को, 9 अगस्त के सुबह ही मतलब अंधेरे अंधेरे ही क्या हुआ, गांधी जी और सभी राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू सभी बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। गांधी जी को गिरफ्तार करके रखा गया आगा खां पैलेस में। इसके अलावा सभी को अलग-अलग जगह रखा गया। तो अब क्या हो गया, आंदोलन के लिए कोई नेता नहीं बचा। तो जो द्वितीय श्रेणी के नेता थे, मतलब इन लोगों से कमतर नेता थे, उन्होंने कमान संभाली। इसके अलावा जो जयनार जयनारायण व्यास, राजेंद्र प्रसाद, है ना, ये लोग थे ना, ये सॉरी जयनारायण व्यास नहीं है दोस्तों, जयप्रकाश नारायण, जयनारायण व्यास तो राजस्थान के थे, जयप्रकाश नारायण, शायद कल भी मैंने आपको जयनारायण व्यास बोल दिया, शायद उसकी जगह सही कर लेना दोस्तों, वो थे जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण वगैरह क्या थे, इनको भी गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन ये जेल से भाग गए थे और जेल से भाग के उन्होंने आज़ाद दस्ते का गठन किया था। इसके इसके बाद जो द्वितीय श्रेणी के नेता थे दोस्तों, जैसे कि जयप्रकाश नारायण हो गए, राम मनोहर लोहिया हो गया, अच्युत पटवर्धन हो गया, अरुणा आसफ अली हो गया, इन्होंने भूमिगत रहकर आंदोलन का सूत्रपात किया था। आंदोलन में दोस्तों अहिंसक बहुत ज़्यादा अहिंसक नहीं रहा था, आंदोलन हिंसक हो गया था। क्यों? क्योंकि गांधी जी वगैरह सब गिरफ्तार हो गए थे। और हिंसक में क्या क्या किया गया, फैक्ट्रियां जला दी, बंद कर दी गई, संचार के साधन नष्ट कर दिए गए, रेल लाइनें उखाड़ी गई, बिजली के तार काटे गए, पुलिस स्टेशन, रेलवे स्टेशन जला दिए गए, है ना। तो बहुत ज़्यादा अहिंसक आंदोलन हो गया था। इसके अलावा क्या हुआ था, इसके अलावा भूमिगत रेडियो स्टेशन से भी काम किया जाता था। रेडियो स्टेशन मतलब जो अरुणा आसफ अली, उषा मेहता और राम मनोहर लोहिया दो ऐसे थे जो भूमिगत रूप से रेलवे स्टेशन चला रहे थे, और सॉरी रेलवे स्टेशन नहीं, रेडियो स्टेशन चला रहे थे। रेडियो स्टेशन के द्वारा जनता को जागृत कर रहे थे, है ना, और आंदोलन की प्लानिंग वगैरह ये सब बताते थे। इतना हमने पढ़ लिया था। उसके आगे देखते हैं आगे क्या क्या हुआ।
आगे हुआ ये कि आंदोलन के प्रति सरकार के दमनात्मक नीति के विरुद्ध गांधी जी ने आगा खां पैलेस में 10 फरवरी उन्नीस को 21 दिन का उपवास की घोषणा कर दी। अब दोस्तों सरकार जो थी वो बहुत ज़्यादा दमन कर रही थी, आंदोलन का बहुत ज़्यादा विभत्स तरीके से लोगों को मारा पीटा जा रहा था, है ना। तो इसके विरोध में गांधी जी ने 10 फरवरी उन्नीस को आंदोलन शुरू हुआ, हुआ था 9 अगस्त 1942 को, और लगभग सात आठ महीने बाद में दस फरवरी सात आठ हाँ दस फरवरी उन्नीस सौ तैंतालीस को गांधी जी ने 21 दिन के उपवास की घोषणा जेल में कर दी कि जब तक आंदोलन को आप मतलब इतनी बुरी तरीके से दमन करना नहीं छोड़ोगे जब तक मैं उपवास रखूँगा। उपवास शुरू होने पर गांधी जी की रिहाई की मांग देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में से भी दबाव बढ़ने लगा। अब उपवास जब शुरू हो गया तो गांधी जी की हालत होने लगी खराब अब, है ना, क्योंकि भूखे थे वो। तो इससे क्या हुआ, ना केवल पूरे देश में बल्कि विदेशों से भी गांधी जी को छोड़ने के लिए दबाव उन पर आने लगे। उस समय ऐसे हालात थे कि एक तरफ तो विदेश में गांधी जी की रिहाई हेतु दबाव डाला जा रहा था और दूसरी तरफ दूसरी तरफ सरकार आगा खां पैलेस में गांधी जी के अंतिम संस्कार की तैयारी कर रही थी। हालात ऐसे हो गए थे कि 21 दिन का उपवास जो चल रहा था, अंग्रेजों ने निश्चय कर लिया था कि हम ये उपवास तुड़वाएंगे नहीं और 21 दिन तो होने से बहुत पहले ही गांधी जी स्वर्ग सिधार चुके होंगे। दूसरी एक तरफ तो सारी दुनिया गांधी जी की रिहाई के लिए प्रयास कर रही थी, दबाव डला रही थी, और दूसरी तरफ आगा खां पैलेस में उनके अंतिम संस्कार की तैयारियां की जा रही थी। गांधी जी को इस बात का पता चल गया कि भाई ये नहीं तुड़वाने वाले हैं और ये तो अपने अंतिम संस्कार की तैयारी कर रहे हैं। तो उन्नीस सौ तैंतालीस में गांधी जी ने सरकार को चकमा देते हुए भूख हड़ताल समाप्त कर दी। ठीक है, खुद ने ही भूख हड़ताल समाप्त कर दी और 6 मई 1944 को अगले साल उनका खराब स्वास्थ्य के कारण उन्हें कैद से रिहा कर दिया गया उन्नीस सौ चौवालीस में। ठीक है, गांधी जी की रिहाई तक उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी और निजी सचिव महादेव देसाई की मृत्यु हो चुकी थी। जब तक वो जेल से निकले, उनके दो घनिष्ठ लोग, एक तो उनकी पत्नी और एक सचिव महादेव देसाई, उनकी मृत्यु हो चुकी थी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कई इलाकों में ब्रिटिश शासन समाप्त हो गया और समानांतर सरकारें बनाई गई। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों कि ब्रिटिश कौन सा आंदोलन था जिसमें समानांतर सरकारें बनाई गई, है ना। तो ये था भारत छोड़ो आंदोलन। समानांतर सरकारें क्या होती हैं कि वैसे तो हमारे भारत में पूरे में ब्रिटिश सरकार चल रही थी, लेकिन ये कई इलाके ऐसे हुए जहाँ पे ब्रिटिश सरकार को ख़त्म कर दिया गया और अपनी निजी सरकारें बना ली गई लोगों के द्वारा। आंदोलन इतना भयंकर था कि लोगों ने ब्रिटिश लोगों को वहाँ से भगा दिया और निजी सरकारें बना ली गई, उन्हें कहते हैं समानांतर सरकारें। तो तीन जगह ऐसी थी जहाँ पे समानांतर सरकार स्थापित की गई। एक तो बलिया, बलिया शायद यूपी में है फिलहाल, बलिया में चीतू पांडे ने बनाई थी, चीतू पांडे नामक व्यक्ति था, उसने समानांतर सरकार की स्थापना कर दी थी। इसके अलावा बंगाल के मिदनापुर में तामलुक नामक स्थान पर उन्नीस सौ बयालीस से चौवालीस तक समानांतर सरकार बनी। दोस्तों दो साल उन्नीस सौ बयालीस में आंदोलन शुरू हुआ और चौवालीस तक वहाँ पे दो साल तक समानांतर सरकार चली। कहाँ पे? बंगाल के मिदनापुर में, है ना, और तामलुक नामक जगह पे। तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट है महाराष्ट्र के सतारा में, यहाँ पे सबसे लंबी समानांतर सरकार बनी और सबसे लंबी समानांतर सरकार उन्नीस सौ बयालीस से पैंतालीस तक चली, तीन चार तीन साल चली, बयालीस से तैंतालीस, चौवालीस, पैंतालीस। और बनाने वाले कौन थे? Why we Y P Chavan और नाना पाटिल, ये थे बनाने वाले, ठीक है। तो महाराष्ट्र में सबसे लंबी, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों कि महाराष्ट्र में सबसे लंबी समानांतर सरकार बनी थी बयालीस से लेकर पैंतालीस तक, ठीक है, वाई पी चौहान और नाना पाटिल ने। तो बलिया में जीतू पांडे, बंगाल में मिदनापुर में तामलुक नामक स्थान पर बनी थी और महाराष्ट्र में सतारा में बनी थी। सतारा वाले सबसे लंबी थी और चौहान और नाना पाटिल ने बनाई थी। यह आंदोलन अपने पूर्ववर्ती सभी आंदोलन जैसे कि असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और व्यक्तिगत सत्याग्रह की तुलना में अधिक स्फूर्तिपूर्वक रहा। मतलब सबसे ज़्यादा जो आंदोलन था, सबसे अच्छा वाला, जिसका सबसे ज़्यादा योगदान हम मान सकते हैं, वो ये वाला ही था। निसंदेह यह आंदोलन सरकार ने बर्बरतापूर्वक कुचल दिया, लेकिन फिर भी उन्नीस सौ सैंतालीस में जो स्वतंत्रता मिली उसमें इस आंदोलन का अहम योगदान रहा। ऐसा तो इस आंदोलन को कुचल दिया गया था दोस्तों, बहुत भयंकर तरीके से सरकार ने दमनात्मक नीतियाँ चलाई थी, लेकिन जो इस आंदोलन का दूरगामी प्रभाव है वो हम स्वतंत्रता के रूप में देख सकते हैं। मुस्लिम लीग का जिन्ना गुट आंदोलन इसलिए इसका विरोध कर रहा था क्योंकि उसका विश्वास था कि अंग्रेज यहाँ से चले गए तो यहाँ जंगल राज हो जाएगा। जो मुस्लिम लीग थी दोस्तों, और मुस्लिम लीग में कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना। तो जिन्ना इसलिए इसका विरोध कर रहे थे कि उन्हें लग रहा था कि अगर अंग्रेज यहाँ से चले जाते हैं इस वक्त तो क्या होगा कि बिना किसी परिणाम के यहाँ पे जंगल राज स्थापित हो जाएगा, क्योंकि वो तो पाकिस्तान चाहते थे, तो पाकिस्तान उन्हें पता है कि अंग्रेज चले गए तो इंडिया वाले तो देंगे नहीं अपन को पाकिस्तान, तो वो नहीं चाहते थे, मतलब वो इस आंदोलन को सपोर्ट नहीं कर रहे थे। तेईस मार्च उन्नीस सौ तैंतालीस को लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाया। तेईस मार्च उन्नीस सौ तैंतालीस को, ये ये भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, पाकिस्तान दिवस किसके द्वारा बनाया गया और कब मनाया गया? तो तेईस मई उन्नीस सौ तैंतालीस, तेईस मार्च उन्नीस सौ तैंतालीस को बनाया गया। मुस्लिम लीग ने दिसंबर उन्नीस सौ तैंतालीस को कराची अधिवेशन में नारा दिया, विभाजन करो और छोड़ो। उन्हें तो यही डर था ना कि अंग्रेज चले जाएंगे तो विभाजन कैसे होगा, तो उन्होंने नारा दिया अपना अलग से, डिवाइड एंड क्विट। मतलब अंग्रेजों का नारा था डिवाइड एंड रूल, मतलब बांटो और राज करो। इन्होंने कहा कि बांटो और छोड़ दो, और हमने कहा क्या कहा था, करो या मरो, अंग्रेजों भारत छोड़ो, हमने ये कहा था, लेकिन इन्होंने अलग दिया, विभाजन करो और छोड़ो। इसके बाद में दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट चीज़ आती है, आज़ाद हिंद फौज। सुभाष चंद्र बोस दोस्तों ऐसे नेता थे जिनका बहुत बड़ा योगदान हम लोग हमारे स्वतंत्रता आंदोलन में कह सकते हैं। लेकिन क्या हुआ था कि हमारे जो इतिहासकार है कहते हैं कि हमारा जो इतिहास है वो एक पंथी, मतलब एक ही तरह के नेताओं का ज़्यादा उसमें विस्तार से वर्णन किया गया है। बाकी कुछ नेता जैसे भगत सिंह हो गया, सुभाष चंद्र बोस हो गए, ये भी बहुत महान व्यक्तित्व थे और बहुत शानदार इन्होंने स्वतंत्रता के लिए काम किया था। लेकिन इनका इतिहास हमारे इतिहास में इतना नहीं मिलता है जितना गांधी जी और जवाहरलाल नेहरू और मोतीलाल नेहरू और इनका मिलता है ना।
तो आज़ाद हिंद फौज जो सुभाष चंद्र बोस की थी, इनका भी योगदान महत्वपूर्ण माना जाता है और हम अपने जहन में उतना ही इम्पोर्टेंट योगदान इनका मान सकते हैं जिनका गांधी जी का था, लेकिन बस दोनों की विचारधारा अलग अलग थी, ठीक है। तो पढ़ते हैं आज़ाद हिंद फौज। 17 जनवरी 1941 को सुभाष चंद्र बोस कलकत्ता से अचानक गायब हो गए और वे पेशावर और काबुल होते हुए रूस पहुँचे। कलकत्ता से गायब हो गए वो क्योंकि 39 में उन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था और फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कर ली थी, लेकिन यहाँ से वो चले गए और फिर वो पहुँचे रूस। रूस से फिर वो जर्मनी पहुँचे और जर्मनी में हिटलर से उन्होंने मुलाकात की और भारतीय स्वतंत्रता हेतु सहयोग मांगा। कहते हैं दोस्तों कि हिटलर उनके व्यक्तित्व से इतने प्रभावित थे कि हिटलर ने उन्होंने, हिटलर ने खुद आगे से उनको निमंत्रण दिया था नेताजी को कि मिलने के लिए, ठीक है। और उन्होंने इनसे बात भी करी और जर्मनी से बोस ने ये बोला कि आप हमें सहयोग कीजिए स्वतंत्रता दिलाने में, क्योंकि जर्मनी उस समय द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन के विरुद्ध में था। जो मित्र राष्ट्र थे ना, जर्मनी, अमेरिका और शायद हाँ जर्मनी और अमेरिका, सॉरी जर्मनी और अमेरिका नहीं, सॉरी ब्रिटेन और अमेरिका वगैरह ये लोग साथ थे और उधर जर्मनी और जापान ये लोग साथ थे, है ना। तो जर्मनी इनसे अलग था, तो इन्होंने कहा कि आप लोग भी ब्रिटेन का विरोध कर रहे हो, हम भी कर रहे हैं, तो आप हमारा साथ दीजिए। जर्मनी में ही भारतीयों द्वारा भारतीयों द्वारा बोस को नेताजी की उपाधि दी गई। तो जर्मनवासी जो थे उन्होंने ही बोस को नेताजी की उपाधि दी थी, ये चीज़ भी याद रखनी है। जर्मनी में बोस ने फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना की तथा जय हिंद का नारा लगाया। फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना उन्होंने की और जय हिंद का नारा लगाया, ठीक है। ये भी याद रखना, जय हिंद का नारा कहाँ पे लगाया था, फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना कहाँ पे करी थी, नेताजी की उपाधि उन्हें कहाँ दी गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ तैंतालीस में वह जर्मनी छोड़कर जापान पहुँच गए। तैंतालीस में उन्होंने जर्मनी भी छोड़ दी, जापान भी पहुँचे, क्योंकि जापान भी उस समय ब्रिटेन का विरोधी था, ब्रिटेन और अमेरिका का, और जर्मनी और जापान मित्र थे, ठीक है। जापान में रह रहे बोस ने जाप सॉरी यहाँ पे आएगा जापान में रह रहे रास बिहारी बोस ने, पहले से रास बिहारी बोस, यहाँ पे ये सुभाष चंद्र बोस नहीं है दोस्तों, रास बिहारी बोस ने, उन्होंने जापान में रह रहे अप्रवासी भारतीयों के बीच में राजनीतिक समस्याओं पर विचार करने हेतु एक सम्मेलन बुलाया और फ्री इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की। ये किसने की? रास बिहारी बोस ने, ठीक है। ये चीज़ याद रखना आप, रास बिहारी बोस हैं जो पहले से जापान में रह रहे थे। उन्होंने क्या किया कि जापान में जो भी हमारे देश के लोग रह रहे थे उनका एक सम्मेलन बुलाया, उनकी समस्याओं पे विचार किया और वहीं पे उन्होंने इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की। किसने की? रास बिहारी बोस ने, ठीक है। ब्रिटिश सेना के एक अधिकारी कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार दिया। वहीं पे कैप्टन मोहन सिंह रह रहे थे जो हमारी सेना के पूर्व कैप्टन थे, है ना, और उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की का विचार दिया कि हम ऐसी कोई फौज बनाते हैं जिसका नाम हम रखेंगे आज़ाद हिंद फौज और जिसके द्वारा हम भारत को आज़ाद करवाएँगे, ठीक है। 15 दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस को ब्रिटिश भारतीय सेना के सिपाही जिन्होंने जापान के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया था को लेकर कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की।
दोस्तों डेट याद ना रखो, लेकिन ये लगभग आप सन याद रख लेना, उन्नीस सौ इकतालीस में आज़ाद हिंद फौज के निर्माण किया गया। और किससे किया गया कि भारतीय सेना ने, जो भारतीय सेना थी इधर ब्रिटिश भारत की सेना थी ना, उस उन्होंने जापान के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था कुछ सैनिकों ने। तो उन जो सैनिक अब जापान लाए गए थे ब्रिटिश भारत से, उनको लेकर उनको उन्होंने जापान से ले लिया और कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की, ठीक है। सात जुलाई उन्नीस सौ तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना नेहरू इसने सुभाष चंद्र बोस ने नहीं करी थी, इन्होंने नहीं करी थी, इन्होंने रास बिहारी बोस ने, कैप्टन मोहन सिंह ने, इन्होंने मिलकर आज़ाद हिंद फौज की स्थापना करी थी। सात जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस को फौज का नेतृत्व सुभाष चंद्र बोस को सौंप दिया गया। स्थापना इकतालीस में हो गई थी, तैंतालीस में सुभाष चंद्र बोस को इसका अध्यक्ष बना दिया गया, ठीक है। 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस को बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन किया और इसका मुख्यालय रंगून बना। ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि बोस ने कहाँ पे अस्थायी सरकार का गठन किया था, तो सिंगापुर में अस्थायी सरकार का गठन किया था और इसका मुख्यालय कहाँ बनाया था, रंगून में बनाया था। बोस ने रानी झांसी रेजिमेंट स्थापित किया। दोस्तों बोस ने जो सेना बनाई थी, सुभाष चंद्र बोस ने जो सेना बनाई थी उसमें एक स्त्रियों की सेना भी इन्होंने बनाई थी और रानी लक्ष्मीबाई के नाम पे उस सेना का नाम रखा था रानी झांसी रेजिमेंट। इसके अलावा उनकी सेना में अलग-अलग ब्रिगेड थे, उन ब्रिगेडों का नाम उन्होंने रखा। साथ ही फौज में ब्रिगेड का नाम सुभाष ब्रिगेड और नेहरू ब्रिगेड और गांधी ब्रिगेड रखा गया। आप सोच सकते हो इधर गांधी जी उनको अध्यक्ष नहीं बनाना चाहते थे, है ना। कांग्रेस में जब वो अध्यक्ष बन गए तो उन्होंने कितना विरोध इसके प्रति जाहिर किया था और वो इतने महान व्यक्ति हैं सुभाष चंद्र बोस कि वो वहाँ पे जाके भी नेहरू जी और गांधी जी को सम्मान देने के लिए उनके नाम पे अपनी फौज की ब्रिगेडों का नाम रख रहे हैं। मतलब कितना सम्मान करते थे वो गांधी जी का। तो आप ये देख रहे हो कि मतलब दो विचारधाराएं अलग-अलग हैं, लेकिन फिर भी सुभाष चंद्र बोस मानते थे कि बापू का योगदान हमें स्वतंत्र कराने में या फिर हमारी स्वतंत्रता की लड़ाई में बहुत ज़्यादा है। हालांकि मेरे विचार नहीं मिलते, लेकिन मैं बापू का सम्मान करता हूँ और ये उनके इन चीज़ों से दिखता है, है ना। वहीं पे दोस्तों उन्होंने नारा दिया था, तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है। उन्नीस सौ तैंतालीस को जापानी फौज सेना ने फौज को अंडमान निकोबार द्वीप सौंप दिया और उनका नाम क्रमशः शहीद और स्वराज्य द्वीप रखा गया। दोस्तों आज़ाद हिंद फौज को अंडमान और निकोबार द्वीप सौंप दिया। किसने सौंप दिया? जापान ने सौंप दिया। जापान ने अंडमान और निकोबार द्वीप पे अधिकार कर लिया था और वो उन्होंने आज़ाद हिंद फौज को सौंप दिया। तो जो सुभाष चंद्र बोस थे उन्होंने अंडमान का नाम रखा रखा शहीद द्वीप और जो निकोबार है उसका नाम रखा स्वराज्य द्वीप, ठीक है। इसके अलावा मार्च 1944 में फौज ने जापानी सेना के नेतृत्व में भारत को आज़ाद कराने हेतु बर्मा सीमा और उत्तरी पूर्वी भारत पर घेरा डाला, परंतु मई 1945 में ब्रिटिश सेना के रंगून पर पुनः अधिकार कर लेने के कारण फौज के सिपाहियों को आत्मसमर्पण करना पड़ा। क्या हुआ कि मार्च 1944 में ब्रिटेन के सिपाही और अपने आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों ने मिलकर हमारा जो उत्तरी पूर्वी भारत है और रंगून है म्यांमार जो है, वहाँ पे आक्रमण कर दिया, है ना, और लगभग एक साल तक उस पर घेरा डाले रखा। लेकिन क्या हुआ, 1945 के आसपास क्या हुआ था कि हमारे जापानी जो सैनिक थे ना, वो हमारे आज़ाद हिंद फौजी सैनिकों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे थे दोस्तों, है ना, वो उनको एक तरह से दास समझते थे, तो उनमें ही मतभेद हो गया। इस कारण हम इधर ब्रिटिश आर्मी से हार गए और हार गए तो फिर आज़ाद हिंद फौज के जितने भी सिपाही थे उनको आत्मसमर्पण करना पड़ा ब्रिटिश भारत की सेना के सामने। इससे पहले जुलाई 1944 में जब इनको मार्च में इनको भेज दिया था और हमारे हारने से पहले जुलाई 1944 में रेडियो पर आज़ाद ने गांधी जी के नाम एक संदेश भेजा और उसमें कहा कि भारत की स्वाधीनता के आखिरी युद्ध शुरू हो गया है। राष्ट्रपिता, यहाँ पे है राष्ट्रपिता, ठीक है, राष्ट्रपिता भारत की इस मुक्ति, भारत की मुक्ति के इस पवित्र युद्ध में मैं आपका आशीर्वाद और शुभकामना चाहता हूँ। उन्होंने ऐसे कहा कि भारत की स्वाधीनता की जो अंतिम लड़ाई है वो शुरू हो गई है और राष्ट्रपिता मैं इस अंतिम लड़ाई में, मुक्ति के इस युद्ध में आपका आशीर्वाद और शुभकामना चाहता हूँ। कितनी ज़्यादा रेस्पेक्ट वो करते थे ये हम इस चीज़ से समझ सकते हैं। और उनकी ये बात जो थी, उनका ये जो भाषण जो था रेडियो पे बहुत फेमस हुआ था। यहीं पर पहली बार गांधी जी हेतु राष्ट्रपिता शब्द का प्रयोग किया गया था। तो गांधी जी को हम जो आज राष्ट्रपिता बोलते हैं उसकी उपाधि इनके द्वारा ही दी गई थी। 18 अगस्त 1945 को ताइकू हवाई अड्डे पर दुर्घटना के दौरान बोस मारे गए। तो बोस की तो मृत्यु हो गई दोस्तों। उधर 45 में हमारी आर्मी हार गई, आज़ाद हिंद फौज आर्मी हार गई, और 45 में इधर ताइकू हवाई अड्डा जो ताइवान में है उसमें लैंडिंग के दौरान एक दुर्घटना हुई और बोस की मृत्यु हो गई। ठीक है, 1945 में फौज के सिपाहियों को जिनको पकड़ लिया गया था, आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों को लाल किले पर मुकदमा चलाया गया। उनको लाल किले पर लाया गया कि सरेआम इनको फांसी दी जाएगी सारी दुनिया के सामने, ताकि भारत में कोई वापस से ऐसा उपद्रव करने की कोशिश ना करे। इसके विरोध में संपूर्ण देश में आंदोलन और आईएनए द्वारा आज़ाद हिंद बचाओ समिति, दोस्तों उनका इतना समर्थन उनको प्राप्त हुआ कि सारे देश में उनके विरुद्ध आंदोलन शुरू हो गए थे कि आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों को सजा नहीं देनी है, वो तो हमारे देशभक्त हैं, है ना। सारा देश दोस्तों उनके लिए खड़ा हो गया था और आईएनए जो है उन, उसके द्वारा आज़ाद हिंद बचाओ समिति की स्थापना की गई। बचाव पक्ष के लिए दोस्तों, क्योंकि वो लोग कोर्ट में मुकदमा चला रहे थे लाल किले पे जाके, तो एक पक्ष अंग्रेजों का था और हमारे पक्ष में जो वकील थे उनके लिए भूलाभाई देसाई, तेज बहादुर सप्रू, काटजू, जवाहरलाल नेहरू, मतलब देश के जितने भी बड़े बड़े सारे वकील थे वे आज़ाद हिंद फौज के बचाव के पक्ष में आ गए थे। फौज के सिपाही गुरुबख्श सिंह ढिल्लो, प्रेम सहगल और शाह नवाज को फांसी की सज़ा सुना दी गई। दोस्तों तीन मेन थे इनमें, गुरुबख्श सिंह ढिल्लो, प्रेम सहगल और शाह नवाज। कहते हैं कि उस टाइम पे आज़ाद हिंद फौज को इतना समर्थन मिल रहा था कि सारे देश में उनके खिलाफ विद्रोह हो रहे थे कि इनको कुछ भी नहीं कहा जाएगा, है ना, इनको सज़ा नहीं दी जाएगी। और हर जगह एक ही नारा चल रहा था, लाल किले से आई आवाज़, सहगल ढिल्लो शाहनवाज। कहते हैं कि मतलब इतना खतरनाक जो उनके लिए विरोध हुआ था उनकी सज़ा का, उतना पहले भारत में कभी भी नहीं हुआ था। लेकिन अंग्रेज़ों ने उनको फांसी की सज़ा सुना दी, परंतु।
देश में चलते तगड़े विरोध के कारण वायसराय ने अपने विशेषाधिकारों का प्रयोग करते हुए उनकी सज़ा माफ़ कर दी। जैसे हमारे राष्ट्रपति के पास होता है ना फांसी की सज़ा माफ़ करने का अधिकार, वैसे ही सेम पहले वायसराय के पास होता था। तो उसने इस चीज़ का प्रयोग करते हुए, और देश में इतना विरोध चल रहा था कि वायसराय को पता चल गया था कि अगर हमने इनको सज़ा दे दी तो पूरे देश को ये लोग जला देंगे। जैसे चौरी चौरा कांड हुआ था ना, वैसे कई चौरी चौरा कांड होने वाले हैं अगर सुभाष चंद्र बोस के सैनिकों को हमने सज़ा दे दी। तो उन्होंने डरते फिर क्या किया, इन लोगों को माफ़ी दे दी। तो ये थी दोस्तों आज़ाद हिंद फौज। तो हम पहुंच चुके हैं 1945 में, बस दो साल और हैं हमारे पास, फिर हमारा देश आज़ाद हो जाएगा। तो ये दो साल हम अगले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।